हे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक bracelet की डिज़ाइन आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैं ले रही हूँ सिल्वर लॉक और साथ ही मैं ले रही हूँ इलास्टिक वायर। तो आप कोई से भी वायर ले सकते हो, बट इलास्टिक वायर से ये वाली डिज़ाइन बहुत ही अच्छी बनती है। तो सबसे पहले हमें इलास्टिक वायर को कट कर लेना है लॉन्ग लेंथ में और बिल्कुल सेंटर में लाते हुए हमें जो लॉक मैं ले रही हूँ उसके होल से पार करते हुए मैंने यहाँ पर नॉट लगाई है। थ्री टू फोर टाइम्स हमें नॉट लगाना है। तो इस तरीके से अच्छे से हमें नॉट लगा देना है। और सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ, मैं यहाँ दो टाइप की बीड्स ले रही हूँ, टेन एम एम साइज़ की अगेट बीड और थ्री एम एम साइज़ की पर्ल। तो सबसे पहले थ्री एम एम साइज़ की पर्ल को हमें इस तरीके से दोनों लाइंस में हमें फोर फोर पर्ल डाल लेना है। अब सेंटर में एक पर्ल डालना है जिससे हमें वायर को क्रॉस करते हुए लेना है। तो ये एक सेंटर में हमें लेना है, इसे हमें दोनों वायर को क्रॉस करते हुए डाल लेना है और इसे अच्छे से हमें पुल करना है। तो इस तरीके से ये वाली डिज़ाइन बनती है। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ टेन एम एम साइज़ की अगेट बीड। तो एक लाइन में हमें अगेट बीड डालना है और दूसरे लाइन में हमें ये पर्ल डाल लेना है। तो फिर से मैं यहाँ पे फोर पर्ल डालूँगी। फोर पर्ल डालने के बाद फिर से एक पर्ल डालना है जिससे हमें वायर को इस तरीके से क्रॉस करते हुए पार करना है और ये ऐसा पैटर्न बनता जाएगा। अब जिस साइड हमने ये टेन एम एम साइज़ की एगेट भी डाली है, तो अब दूसरे साइड के लाइन में हमें इस तरीके से अगेट भी डालना है और ये लाइन को हमें इस तरीके से फिर से हमें फोर पर्ल डालना है और ये पैटर्न को बनाना है। तो आप वीडियो में देखिए कि मैं ये पैटर्न कैसे बना रही हूँ, इसे एक्सप्लेन करना थोड़ा सा मुश्किल है। तो इस तरीके से हमें ये पैटर्न रेडी करते जाना है। तो मैंने वीडियो को बहुत ही स्लो कर दिया है जिससे आपको समझने में आसानी हो। तो बीड कॉम्बिनेशन आप कोई सी भी कलर की ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे light sky colour sky colour की अगेट बीड और पर्ल का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई सी भी बीड का यहाँ यूज़ कर सकते हैं।
तो बस ये हमारी इस तरीके से ये लाइन क्रिएट हो जाती है और बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन है ये। तो ये लाइन को मैं पूरा कर लेती हूँ। तो मैंने ये लाइन पूरी कर ली है। देखिए कितनी प्यारी लग रही है डिज़ाइन। अब लास्ट में हमें ये पैटर्न जो हमने स्टार्टिंग में बनाई थी उसे क्रिएट कर लेते हैं। तो फिर से हमें फोर फोर पर्ल दोनों लाइंस में डाल लेने हैं और लास्ट में हमें इस तरीके से नॉट लगाना है। नॉट लगा देना है पहले, उसके बाद मैं यहाँ कनेक्टर जो मैंने यूज़ की है उसे हमें डाल लेना है और उसमें भी नॉट लगा देना है। तो ये चेन मैंने यहाँ पे लगा ली है, उसी में हमें यहाँ इलास्टिक वायर को पार करते हुए three to four times knot लगा देना है यहाँ, ताकि हमारी इलास्टिक वायर अच्छे से फिक्स हो जाए। उसके बाद इलास्टिक वायर को हमें फिर से पर्ल के अंदर वापस से यू टर्न करते हुए डाल लेना है, क्योंकि यहाँ पे मैं इसे आ, स्टिक नहीं कर सकती हूँ या ही ना तो मैं लाइटर का यूज़ कर रही हूँ यहाँ, क्योंकि ये जो वायर है ये इलास्टिक वायर है लेकिन ये स्टिक नहीं होती है, इसलिए मैं इसको इस तरीके से पर्ल के अंदर डालूँगी और एक्स्ट्रा जो वायर होगी उसे कट कर लेंगे। तो हमें बिल्कुल अंदर तक ले जाना है ये वायर को और अच्छे से पुल करते हुए एक्स्ट्रा वायर को खींच लेना, कट कर देना है। तो ये हमारी लाइन रेडी हो गई है। अब ये एक्स्ट्रा वायर को कट कर लेंगे। तो ये हमारी स्काई ब्लू और पर्ल की bracelet रेडी हो जाती है। तो लेंथ आप अपने हिसाब से ले सकते हो, अपने रिस्ट के हिसाब से। तो ये वाली bracelet की डिज़ाइन आपको अच्छी लगी हो तो आप भी ज़रूर बनाएं और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। यूट्यूब में देख रहे हो तो सब्सक्राइब करें चैनल को और फेसबुक में देख रहे हैं तो फॉलो करो करें। Thanks for watching.